Hello friends, welcome to my YouTube channel. चलिए फ्रेंड्स, बनाते हैं आज टी टाइम snacks, जो कि आप इवनिंग मॉर्निंग किसी भी टाइम में बच्चों को बना के इजीली दे सकते हैं। बच्चे चीज़ खाना तो वैसे भी पसंद करते हैं, तो क्यों ना ये recipe अपने घर में बना के इजी से दी जाए। और इस recipe को आप किसी पार्टी में snacks के रूप में भी रख सकते हैं। तो तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं bread rings, जो कि बहुत ही टेस्टी बनता है। bread rings बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बॉल लेंगे। बॉल में एक बड़े प्याज को चॉप करके ऐड करना है। फ्रेंड्स, हमें यहाँ पर सारी चीज़ों को बहुत ही बारीक चॉप करना है। एक शिमला मिर्च को चॉप करके डालना है। फिर यहाँ पर हम एक रेड चिली शिमला मिर्च को भी लेंगे और उसको भी अच्छे से चॉप करेंगे। उसके बाद हमें यहाँ पर एक टमाटर को बारीक चॉप करके ऐड करना है। फ्रेंड्स, उसके बाद हम धनिए को यहाँ पर अच्छे से डालेंगे, क्योंकि धनिया खाने बहुत ही टेस्टी होता है। उसके बाद हमने पनीर को ग्रेट करके लिया है। आप चाहें तो पनीर को क्यूब्स में कट करके भी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें कुछ स्पाइसेस मिलाएंगे, जैसे इसमें हम थोड़ी सी काली मिर्च मिलाएंगे। वन बाई फोर टीस्पून के लगभग हम यहाँ पर इसमें काली मिर्च को ऐड करेंगे। काली मिर्च से इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा हो जाएगा। उसके बाद हम यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। फिर हम हाफ टेबल स्पून के लगभग इसमें चिली फ्लेक्स को ऐड करेंगे। चिली फ्लेक्स से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। चिली फ्लेक्स के जगह पे आप ग्रीन चिली का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। फ्रेंड्स, उसके बाद हम यहाँ पर ओरिगेनो ऐड करेंगे। ओरिगेनो से इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा हो जाएगा। फिर लास्ट में हम इसमें ग्रेट करके मोजरेला चीज ऐड करेंगे। आप मोजरेला चीज की जगह नॉर्मल रोस्टेड चीज का भी यूज कर सकते हैं। उसके बाद हम इसमें थोड़ी सी सॉसेज ऐड करेंगे। मैं यहाँ पर टमाटो सॉस ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो पिज्जा सॉस को भी यूज कर सकते हैं। मैं यहाँ पर एक टेबल स्पून भर के टमाटो सॉस को ऐड कर रही हूँ। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसका एक मिक्सचर बना लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, देखने में कितना ही डिलीशियस लगता है। इसको हम ऐसे भी नॉर्मली सैलेड के रूप में भी खा सकते हैं, ये तब भी बहुत टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स, ये लीजिए, हमारी फिलिंग बनके तैयार है। फ्रेंड्स, इसको हम एक साइड में रखते हैं और एक ब्रेड के स्लाइसेस लेते हैं। मैंने यहाँ पर छह ब्रेड के स्लाइसेस लिए हैं। आप जितना नाश्ता बनाना चाहें उतने स्लाइसेस का यूज कर सकते हैं। उसके बाद हम इस प्लेट को साइड में रखते हैं, एक दूसरी प्लेट लेते हैं और एक ब्रेड का स्लाइस लेते हैं। फिर हम एक शार्प सी कटोरी लेंगे जिसके किनारे बहुत ज्यादा शार्प हो, उससे कटोरी की शेप में ब्रेड को कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, बहुत ही इजीली ब्रेड कट के तैयार हो जाता है। इसी प्रकार से हम सारे ब्रेड्स को अच्छे से कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, हमने ब्रेड को अच्छे से कट कर लिया है और सारे ब्रेड अच्छे से कट के कितने ही शानदार लग रहे हैं। तो फ्रेंड्स, उसके बाद इसको साइड में रखते हैं, इसका एक पीस उठाते हैं। अब पहले हमने कटोरी का यूज किया था, अब हम ग्लास का यूज करेंगे। अब हम ग्लास से इसको कट कर लेंगे और इसके जो अंदर वाला पार्ट है उसका यूज हमें नहीं करना है, उसका हम ब्रेड क्रम्स भी बना सकते हैं और बाकी जो बचा हुआ पार्ट है उसके ब्रेड क्रम्स बना के हम किसी और recipe में तैयार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये लीजिए, हमारा रिंग्स बनके तैयार है।
तो फ्रेंड्स इसी प्रकार से हम सारे रिंग्स को तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ये लीजिए, मैंने तीन रिंग्स को अच्छे से बना लिया है। फ्रेंड्स अब हमें क्या करना है, अगर आप ओवन या कढ़ाई में इस recipe को बना रहे हैं तो हमें ये स्टेप करने की जरूरत नहीं है, लेकिन मैं तवे पे बनाऊंगी तो मैं ये स्टेप कर रही हूँ। अब हम एक पैन रखेंगे, पैन में थोड़ा सा बटर ऐड करेंगे। बटर को पूरे पैन में अच्छे से फैला देंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए, बटर को मैंने अच्छे से फैला दिया है। अब हमने जो रिंग्स ग्लास से कट करके रखे थे उसको इस पैन में ऐड करेंगे और इनको हम हल्का सा क्रिस्पी होने तक, गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से सेक लेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए, हमारे जो रिंग्स थे वो अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने लगे हैं। इसको हमें बहुत अच्छे से सेक लेना। फ्रेंड्स हमारे रिंग एक साइड से सेक के तैयार हो गए हैं। अब हम इन तीनों को अच्छे से पलट देते हैं। तो आप देख रहे हैं ना फ्रेंड्स, इन पे गोल्डन सा कलर आ गया है। फ्रेंड्स हमारे रिंग्स सिक्के अच्छे से तैयार हो गए हैं। अब हमने जो एक्स्ट्रा ब्रेड कट करके रखे थे उनको लेंगे और उस पे हम पिज्जा सॉस लगाएंगे। फ्रेंड्स आप चाहें तो मायोनीज या सोया टमाटो सॉस का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसी प्रकार से हम सारे ब्रेड पर अच्छे से पिज्जा सॉस लगा लेंगे। उसके बाद हमने जो ग्लास से रिंग कट कर रखे रखे थे उसको इसके ऊपर अच्छे से सेट करेंगे और इसको अच्छे से दबा देंगे ताकि ये यहीं पे सेट हो जाए। इसी प्रकार से हम तीनों रिंग्स को अच्छे से तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स ये देखिए, हमने तीनों रिंग्स को अच्छे से तैयार कर लिया है। अब एक रिंग्स लेते हैं और हमने जो मिक्सचर बना के रखा था उस रिंग्स में उस मिक्सचर को ऐड करते हैं। फ्रेंड्स आप देख रहे हैं ना, देखने में ही कितना लाजवाब लग रहा है। तो फ्रेंड्स ये लीजिए, मैंने मिक्सचर को अच्छे से ऐड कर दिया है और इसको हम अच्छे से पुश कर देंगे। उसके पास हम ग्रेटेड चीज का यूज करेंगे। इसके ऊपर हम ग्रेट करके चीज को रख देंगे। फ्रेंड्स इसी प्रकार से हम सारे रिंग्स को तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए, मैंने सारे रिंग्स को अच्छे से तैयार कर लिया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे वही पैन वापस से रखते हैं। तो फ्रेंड्स पैन रखने के बाद पैन में हम बटर ऐड करेंगे, क्योंकि हम इसे बटर में सेकेंगे, घी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करेंगे। बटर को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए, हमारा बटर अच्छे से मेल्ट होने लगा है। इसके पूरे पैन में अच्छे से फैला देंगे। फ्रेंड्स आप चाहें तो इसमें यहाँ पर ग्रीन रेड चिली पाउडर का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन मैं उसका यूज नहीं करूंगी क्योंकि मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ। उसके बाद हम पैन में अपने सारे रिंग्स को ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स यहाँ पर हमें एक बात का ध्यान रखना है, हमें मोटे तले का बर्तन लेना है और ऐसा बर्तन लेना है जिसकी लिड ऊपर चीज के ऊपर ना टच हो। तो फ्रेंड्स ये लीजिए, मैंने सारे रिंग्स को अच्छे से सेट कर दिया है। उसके बाद लिड लगाकर इसको पांच मिनट के लिए अच्छे से बिल्कुल स्लो आंच पे पकने देंगे।
फ्रेंड्स, पाँच मिनट हो गए हैं, पैन की लिड को हटाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये लीजिए हमारे ब्रेड के रिंग्स बनके बिल्कुल तैयार हो गए हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब इनकी प्लेटिंग करते हैं। प्लेटिंग करने के लिए हम एक प्लेट ले प्लेट लेते हैं और अपनी रिंग्स को प्लेट में ऐड करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की recipe आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा। recipe अच्छी लगी हो तो वीडियो पर लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फ्रेंड्स, आप इसे ग्रीन चटनी या टमाटो सॉस किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं और बच्चे तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं क्योंकि ऑलरेडी हमने इसमें पिज्जा सॉस का यूज किया है। तो फ्रेंड्स, कल फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye. खाते रहिए, खिलाते रहिए, मस्त रहिए और इन गर्मियों में अपना ध्यान रखिए।